Hello friends, welcome back to our YouTube channel. So guys, आज के इस वीडियो में हम करेंगे अपना एक टॉपिक जिसका नाम है wetlands in Jammu and Kashmir. जी हाँ दोस्तों, ये जो टॉपिक है wetlands in Jammu and Kashmir, जो भी वेटलैंड्स है जम्मू एंड कश्मीर में उनके बारे में आज हम पूरी डिटेल में स्टडी करेंगे और वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना। अगर आपने इस वीडियो को स्किप किया तो आप बहुत सारी चीज़ें स्किप कर जाओगे, ठीक है। तो इसलिए मैंने इस वीडियो में हैंड रिटन नोट्स रखे हैं मैं आप अपने, तो उनके अकॉर्डिंग भी मैं आपको स्टडी करवाऊंगा आज की इसकी। और कितने सारे जो वेटलैंड्स हैं जो कि रामसर साइट्स में कन्वेंशन में ऐड हुए हैं और कब किस किस स्टेट को वो ऐड हुए हैं, ठीक है। अब रिसेंटली जो एग्ज़ाम हुआ अपना J K S S B, J K S S B का जूनियर स्टैटिकल असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ 2021 का, तो उसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन थे जो इस टॉपिक से उठाए गए थे, ठीक है। और ये जो टॉपिक है किसके अंडर आता है ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है। सर हमारे सिलेबस में ये टॉपिक नहीं है। सो गाइस, अगर आपके सिलेबस में Geography of J&K है तो आपने तभी भी ये पढ़ना है, चाहे आपके सिलेबस में Flora And Fauna of Jammu and Kashmir है तभी भी आपको ये टॉपिक पढ़ने की ज़रूरत है। सो इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। और जो भी इस चैनल पे न्यू है तो आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना jk practice को, क्योंकि आपको ये जो वीडियो मिल रही है मैं आपको इतनी गारंटी के साथ कह सकता हूँ कि अभी तक ये J&K के जितने भी सारे चैनल हैं उस पर अभी तक ये वीडियो नहीं आई होगी। तो मुझे लगता है हमारा एक फर्स्ट ही एक ऐसा चैनल है jk practice जिस पे वेटलैंड्स पे एक वीडियो आ रही है, वो भी एक कंप्लीट वीडियो। सिर्फ एक ही वीडियो में हम पूरे J&K के जितने भी वेटलैंड्स हैं उनको कवर करने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। और डिफरेंट डिफरेंट सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को ज़रूर ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है, ठीक है। तो ये वीडियो देना मेरा बहुत ही इम्पॉर्टेंट मोटिव था, क्योंकि इसमें आप काफ़ी सारी चीज़ें सीखोगे। अगर इनका अपकमिंग एग्ज़ाम है फ्लोरा एंड फना के रिलेटेड, जैसे एसआई का एग्ज़ाम है, उनमें अगर इनके रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे तो आप इजीली इनको टैकल कर पाओगे, ठीक है। तो अब जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो आपकी J&K glance पे होगी, ठीक है, J&K at glance पे। और जो हमारे स्टॉक असिस्टेंट वाले स्टूडेंट है वो भी इस वीडियो को ज़रूर देख लें, ठीक है। तो चलिए फिर करते हैं इसको स्टार्ट। मैं आपको बता दूं ये जो मैंने नोट्स अभी बनाए, आज ही मैंने इसको बनाया, मेरा पूरा जो टाइम इसमें लगा वो लगा 3.5 आवर्स, ठीक है, यानी कि 3.5 घंटे मेरे लगे, तब जाके ये मेरा टॉपिक कंप्लीट हुआ है, ठीक है, वेटलैंड्स वाला। तो चलिए करते हैं, देखते हैं। होप सो आपको अच्छा लगेगा लेक्चर, अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। जैसा कि आपने थंबनेल देखा उसमें देख ही लिया होगा कि वेटलैंड होता क्या है। A wetland is an area, wetland एक ऐसा एरिया है जो area between a land based and a water based ecosystem, जिसमें लैंड और पानी का जो सिस्टम होता है उसको हम बोलते हैं वेटलैंड, ठीक है। बाकी अगर मैं बात करूँ, ये इकोलॉजी का टॉपिक है, इकोसिस्टम वगैरह जिसमें आपकी इकोलॉजी एंड उसका टॉपिक है। तो वेटलैंड कितने टाइप के होते हैं? वेटलैंड की कुछ टाइप्स आती हैं, जो कुछ टाइप्स हैं यहाँ पे देख लीजिए, तो इनको आप ज़रूर देख लेना कि एक तो बॉक्स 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 होती है, बॉक्स जो होती है एक बॉग लैंड बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं? बॉग लैंड बोला जाता है। और peat a deposit of dead plants material, तो यहाँ पे डेड प्लांट का मटेरियल्स होता है इन चीज़ों को। ये थोड़ा अगर मैं बात करूँ तो ये साइंस पोर्शन से आ जाता है, ठीक है, इकोलॉजी से। और ये फ्रेश वाटर लेक मतलब होती है इनकी, फ्रेश वाटर लेक में होता है ये वेटलैंड। फेंस होते हैं जो पीट फार्मिंग वेटलैंड कहलाता है। मार्शेज जो होते हैं एक्वाटिक और आपका टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम इसमें इन्वॉल्व होता है, ठीक है। और स्वैम्प्स, स्वैम्प्स जो होते हैं वो एरिया जिसमें मतलब कि परमानेंटली पानी स्टोर हो जाता है, ठीक है। जैसे कुछ जंगल देखे होंगे आपने, वहाँ पे आपने देखा होगा कि पानी ही पानी रहता है वहाँ पे ऑल टाइम, ठीक है। तो ये चीज़ें होती हैं स्वैम्प्स, ठीक है, इनको बोलते हैं हम स्वैम्प्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इतना आपको ये वाला स्वैम्प्स, बॉक्स, फैंस, मार्शेस, ये वाला जो टॉपिक था ये आपका साइंस के रिलेटेड था। अब मेन जो आपका टॉपिक स्टार्ट होता है वो यहाँ से स्टार्ट होता है सर। फर्स्ट जो हमारा वेटलैंड है वो है होकरसर वेटलैंड, ठीक है। तो इसके रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया था JKSSB GSA के एग्जाम में। अगर बात करूँ तो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है तो ये श्रीनगर में है और जैनाकोट, जैनाकोट के नाम की जगह पे है, ओके। अगर आपसे एरिया पूछा जाएगा तो एरिया इसका ये है thirteen point seven five square kilometre, ठीक है। और it is a designated bird sanctuary, ये बर्ड सेंचुरी है एक, ओके। और यहाँ पे जो, यहाँ पे जो स्पीशीज़ वगैरह आपको देखने को मिलेंगी वो शोर बर्ड्स होगी, गीस होगी, क्रेन्स होगी और डक्स होंगी, ठीक है। और कुछ यहाँ पे माइग्रेटरी वो है, क्या बोलते हैं, बर्ड्स, माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं जो बाहर से लाए होते हैं, साइबेरिया से लाए गए हैं और सेंट्रल एशिया से लाए गए हैं, ठीक है। और होकरसर जो वेटलैंड है, होकरसर जो वेटलैंड है इसको क्वीन ऑफ वेटलैंड्स भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? क्वीन ऑफ वेटलैंड्स बोला जाता है, ठीक है। याद रखना चीज़ को, एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि क्वीन ऑफ वेटलैंड्स है ये कौन से वेटलैंड को बोला जाता है जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी में। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इस वीडियो को स्किप मत करना, आप बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिस कर दोगे। मैं आपको बता दूँ, अगर आप पर्सनल नोट्स बना रहे हो तो तभी आपके लिए अभी तभी भी आप इसको स्किप मत करना, ठीक है। चाहे आप स्पीड बढ़ा दो वीडियो की, 1.5 कर दो, 1.25 कर दो या फिर 2x कर दो, जितनी करनी है कर दो। इन 2005 याद रखना जो हमारा होकरसर वेटलैंड था इसको रामसर साइट कन्वेंशन में कब ऐड किया गया? Reserve recognised as a wetland of international importance under the Ramsar convention as Hokar Hokera, इस नाम से इसको होकेरा वेटलैंड ऐड किया गया रामसर साइट में 2005 में। याद रखना इस चीज़ को, इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
उसके बाद अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट आता है मेरा Ramsar sites in India. India में अगर आपसे पूछा जाएगा कि टोटल रामसर साइट्स कितनी है, वो है आपकी 47, ठीक है। रिसेंटली कुछ दिन पहले 46 थी, अभी एक न्यू न्यूली ऐड हुई है यहाँ पे 47 जो अपनी रामसर साइट्स है उसको बोलते हैं हैदरपुर वेटलैंड, ठीक है, और ये उत्तर प्रदेश में है। याद रखना 2021 में इसको ऐड किया गया। अगर आपसे पूछा जाएगा कि फर्स्ट रामसर साइट कौन सी है, वो आपकी चिल्का लेक है, 1981 में इसको ऐड किया गया था, उड़ीसा में है चिल्का लेक, और इसके साथ एक क्योलाडियो नेशनल पार्क भी है जो राजस्थान में है, ठीक है। ये थोड़ा इंडिया का रिलेटेड नॉलेज था इसलिए मैंने इसको एक सेपरेट रखा, ठीक है। उसके रिलेटेड कुछ, इसके रिलेटेड कुछ और भी चीज़ें जो हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो मैं आपको बता दूँ ये एक लार्जेस्ट वर्ल्ड रिजर्व है कश्मीर वैली में, बहुत सारे मतलब कि लार्जेस्ट रिजर्व रखेंगे यहाँ पे कश्मीर वैली में। सिचुएटेड अगर मैं बात करूँ तो इन द झीलम रिवर के बेसिन पे ये सिचुएटेड है। आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में कि होकरसर जो वेटलैंड है वो कौन सी रिवर के बेसिन पे सिचुएटेड है, तो आप बोलना झीलम रिवर के, ठीक है। और ये मार्शी एरिया, मार्शी एरिया मैंने अभी पढ़ाया आपको ऊपर, एक बॉक्स, फैंस, मार्शी और स्पैम्स, ठीक है। इट इंक्लूड लेक, ठीक है, लेक की लेक में है ये, ठीक है। Hokersar wetland was first designated at conservation reserve under the Jammu and Kashmir wild life protection act 1978। तो यहाँ पे आपने दो चीज़ें सीखी कि जो रामसर अपना होकरसर वेटलैंड था इसको रामसर साइट में डाला गया, कब डाला गया इसको, 2005 में, ओके। पर किस एक्ट के तहत इसको डाला गया, J and K wild life protection act 1978। ये क्वेश्चन भी jkssb के एग्जाम में पूछा गया था कि Jammu and Kashmir wild life protection act कौन सा है, तो वो 1978 को पास किया गया था, इस्टेब्लिश कब हुआ था, ठीक है। आपसे ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है एग्जाम्स में। उसके बाद मेरा नेक्स्ट स्लाइड ये आती है कि मिरगुंड वेटलैंड, ठीक है, मिरगुंड वेटलैंड जो है, गाइस बोरिंग नहीं होना, ठीक है, क्योंकि मैंने एक ही लेक्चर में सारा कुछ कवर करना है। अभी ये सेकंड पेज चल रहा है, अभी आपको 6-7 पेज वो पढ़ने हैं, ठीक है, यानी कि जो एंडिंग है वो 6 पेज पे है। मिरगुंड वेटलैंड जो है बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है, एरिया इसका 4 स्क्वायर मीटर किलोमीटर है, ठीक है, और ये एक शैलो फ्रेश वाटर वेटलैंड है, ठीक है। माइग्रेटरी बर्ड्स हैं यहाँ पे, क्रेन्स है, स्वैन्स है, डक है, गीस है, हाइब्रिड्स, हाइब्रिड्स चिल्ड चिल्डोनियंस है, मार्लट्स है, ठीक है। ये माइग्रेटरी बर्ड्स हैं जो कि एक वाटर बर्ड होते हैं, ठीक है, जो पानी में रहते हैं। Cinnamon sparrows, cinnamon sparrows, black and yellow grosbeak. अगर आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में कि येलो ग्रोसबीक कौन से वेटलैंड में है, तो आप बोलना मिरगुंड वेटलैंड में है, ठीक है। ब्लैक बुलबुल भी यहाँ पे मिलेगी आपको, मोनल पीसेंट भी मिलेगी। मैं आपको बता दूँ ये ब्लैक बुलबुल है, अगर आपसे पूछा जाएगा कि कौन से नेशनल पार्क में आपको मिलती है, तो आपने बोलना है कि ये डैचिंगम नेशनल पार्क में मिलती है, ठीक है, डैचिंगम।
उसके बाद यहाँ पे आपको कुछ एनिमल्स भी देखने को मिलते हैं। द जैकाल मिलेगा, फ्रॉग मिलेगी, टोड मिलेगा, कुछ वैरायटी हैं जो फिशेस की हैं, Cyprinus carpio, Barbus conchonius and Gambusia affinis. तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि कौन सा ऐसा वेटलैंड है यहाँ पे हमें कुछ वेराइटीज़ फिशेस भी देखने को मिलती हैं, बट आपसे ये नहीं है कि आपसे पूछ लिया जाएगा। जो चीज़ें ज़्यादा होंगी वो नहीं पूछी जाएंगी, जैसे हमने कुछ वर्ड्स के बारे में बताया, ठीक है, आपको इतने याद नहीं रखनी है, ठीक है, इसलिए मैंने लिखे हैं कि जब आप नोट्स पढ़ोगे तो आपको ये चीज़ें थोड़ी सीखने को जल्दी मिलेंगी, ठीक है। उसके बाद आता है कि wetland rich in zooplankton diversity, और ये, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि कौन सा जो वेटलैंड है Jammu and Kashmir union territory का जो कि रिच है ज़ूप्लैंक्टन डाइवर्सिटी, यानी कि जो पानी के अंदर जो होती हैं ये, ठीक है, और ये रिच फ्लोरा फाना के लिए भी रिच माना जाता है। होप सो यहाँ तक सभी को क्लियर होगा। अगर आपसे ये पूछा जाएगा कि न्यू, न्यू सॉरी, आप ये नहीं बोलना कि, अब ये नहीं बोलना कि एन ई पी यानी कि न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी नहीं, नेशनल इन्वायरमेंट पॉलिसी कब इस्टेब्लिश हुई 2006 में, ठीक है, याद रखना इस चीज़ को। ये J&K की थी। मिरगुंड, अब आपसे एक ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि Mirgund has a India one of the largest mulberry plant nursery, और मिरगुंड एक ऐसा विलेज है, ये एक विलेज है, याद रखना, मिरगुंड एक विलेज है, यहाँ पे लार्जेस्ट मलबरी, मलबरी पता ही है सिल्क बॉम होती हैं जो, ठीक है, वहाँ पे सबसे ज़्यादा मिलती है। और यहाँ पे कुछ मेडिसिनल प्लांट भी मिलते हैं जिसका नाम है मेडिसिनल प्लांट का एक्रोस कैलमस, जिसको लोकल लैंग्वेज में बाई मुंड बोलते हैं, ठीक है। आपसे पूछ, पूछा जाएगा कि एक्रोस क्लैमस जो है इसका लोकल नाम क्या है, वे मुंड है, ये मेडिसिनल प्लांट है, ठीक है। और मेडिसिनल प्लांट्स जो है वो कौन से वेटलैंड पे मिलता है, वो आपका मिरगुंड पे मिलता है जिसका नाम एक्रोस क्लैम है। इससे ज़्यादा डीप jkssb जा ही नहीं सकती, ठीक है, क्योंकि हमने अपनी सोच अब बना ली है jkssb की तरह, ठीक है। यहाँ पे हो गए दो हमने पढ़ लिए सर, थर्ड कौन सा है, शालाबुग वेटलैंड। जी हाँ दोस्तों, शालाबुग जो वेटलैंड है गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में है और एरिया इसका 16 स्क्वायर किलोमीटर है। माइग्रेटरी बर्ड्स है यहाँ पे भी। एशिया का लार्जेस्ट वेटलैंड इस, लोकेटेड इन शालीबुग विलेज में, शेरपथरी ब्लॉक में है। शेरपथरी कहाँ पे है, आपका गांदरबल में है, ठीक है। और शेल बुग विलेज, शेल बुग यानी कि एक विलेज का नाम है वहाँ पे, ये आपका लेक लूक नहीं है। यहाँ पे लाख लाख्स ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स रखे गए हैं लाखों की तादाद में, from Siberia, northern Europe, China और सेंट्रल एशिया से ये मंगवाए गए हैं, ठीक है, माइग्रेटरी बर्ड्स। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ यहाँ पे कौन कौन से, आप यहाँ पे देख सकते हो, Shallabugh includes a goose, bar goose, white headed duck, shoveler, red crested pochard, white eye, ये सारे के सारे mallards, gadwall, coot, conch and pintail, common teal और गैडवेल, ये सारे के सारे स्पीशीज़ हैं यहाँ की, ठीक है, याद रखना ये सारे सारे इसमें इंक्लूड होते हैं शालबुग में। आपसे एग्जाम में ये चीज़ नहीं पूछी जाएगी क्योंकि ये बहुत डिटेल में हो जाएगा, ठीक है। एज ए नॉलेज के लिए एक आधा आपकी याद में दिमाग में रह जाएगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे सिमिलर हैं जो कि अदर आपको वेटलैंड में भी देखने को मिलते हैं, ठीक है।
और उसके बाद जो नेक्स्ट स्लाइड मेरी ये आती है कि नेक्स्ट स्लाइड कहती है शालाबुग जो है एक शैलो वेटलैंड है और शेरपथरी एरिया में है। शेरपथरी कहाँ पे है सर? शालाबुग गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में। ओके, वेटलैंड रिसीव वाटर, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। अंचल लेक और सिंध नाला से अपना पानी, ये जो पानी रिसीव करती है, ठीक है, याद रखना इसको। अब क्वेश्चन ये आया था हाइगम वेटलैंड कौन सी डिस्ट्रिक्ट में, बस इतना सा jkssb ने पूछा था। हम कितना पढ़ रहे हैं देखो डिटेल में, इसके अलावा कुछ आ, आ सकता है एग्जाम में क्या? हाइगम जो वेटलैंड है डिस्ट्रिक्ट बारामूला में। दोस्तों मैं आपको बता दूं ये जो बच, लो, हमने फ्लोरा एंड फना पढ़ा था, बट ये फ्लोरा एंड फना का ही पार्ट है एक, ठीक है। JKSSB 2021 में ये क्वेश्चन आया था, बारामूला डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है हाइगम वेटलैंड, याद रखना। एरिया इसका 7.25 स्क्वायर किलोमीटर है और डेप्थ इसकी अगर मैं बात करूँ तो one two twenty five kilo sorry metre है, यानी कि नियर अबाउट 70 टू 75 फीट गहरा होगा ये, ठीक है। और इसका अगर मेन सोर्स की बात करूँ तो नाइगल नुला है और बबल कुल बबा कुल है, ठीक है। यहाँ से ये पानी अपना रिसीव करती है। Rich in local and migratory birds, यहाँ पे भी माइग्रेटरी बर्ड्स मिलेंगे और कुछ लोकल बर्ड्स भी आपको देखने को मिलते हैं, ओके। और इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, Typha and Phragmites are the dominant species in this region. Dominant species कौन सी है? टाइफा और जो फ्रैगमिटीज हैं ये एक डोमिनेंट स्पीशीज हैं किसकी? दिस रीजन की, यानी कि हाइगम की, okay. Haigam wetland drains into Wular lake, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि कौन सा जो वेटलैंड है वो ड्रेन होगा वुलर लेक में, तो वो होगा आपका हाइगम वेटलैंड, ठीक है। उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट बात करूं, during winter the wetland is home to many migrate ducks. तो विंटर में क्या होता है कि काफ़ी सारे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी सारे यहाँ पे माइग्रेटरी जो डक्स हैं वो अपना बसेरा घर बनाते हैं। एंसर स्पीशीज़ है, वाइल्ड गीस है, शॉबलर्स है, रेड क्रिस्टेड पोकार्ट्स है, वाइट आई पोकार्ट्स है, common tit cots and grey legs. दोस्तों अगर आपको लगता है कि देखिए अगर आप मेरी लैंग्वेज से बोरिंग हो रहे हैं तो आप थोड़ी वॉल्यूम कम कर लें और ख़ुद इसको पढ़ने की कोशिश करें, ठीक है, क्योंकि ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपने आज मैंने 3 से 4 घंटे आप मैंने इसको अपने स्पेंड किए हैं तभी आप चक के नोट्स मिले। तो आप मैं आपको अगर, अगर आपको ये कहीं से भी फ्री ऑफ कॉस्ट में अगर ये आपको नोट्स मिलते हैं तो मुझे ज़रूर बता देना, ठीक है। फ्री ऑफ कॉस्ट अगर आपको या पेड भी मिलते हैं अगर इसके तो तभी मुझे बता देना, ठीक है, क्योंकि आपको ये कहीं नहीं मिलने वाला, ये मेरी गारंटी है आपको। मालगम वेटलैंड जो है वो आपका डिस्ट्रिक्ट बांदीपुरा में है, एरिया इसका 4.50 स्क्वायर किलोमीटर है और मालगम वेटलैंड नॉर्थ कश्मीर में। मालगम वेटलैंड के रिलेटेड आपको इतना ही याद रखना है, इसके रिलेटेड आपको गूगल करके भी हिस्ट्री इसकी नहीं मिलने वाली है। और उसके बाद आता है मैनबुक वेटलैंड। मैनबुक जो वेटलैंड है ये डिस्ट्रिक्ट पुलवामा में है, पेम्पोर में, पेम्पोर रीजन में है, ठीक है। और ये मार्शलैंड एरिया लैंड है, ठीक है। इसका एरिया 2 स्क्वायर किलोमीटर है, बस इतना याद रखो। और इसका अगर मैं मैन बुक की क्या मैनी बुक वेटलैंड मैनबुक जो वेटलैंड है has the paddy cultivation area, local migrating, यहाँ पे लोकल और माइग्रेटिंग वर्ड्स हैं दोस्तों, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट एग्जाम में बन सकता है। अब ये मार्शल एरिया ये नहीं बनेगा, क्वेश्चन बनेगा डिस्ट्रिक्ट से, क्वेश्चन बनेगा आपका किस चीज़ के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लोकल माइग्रेटरी ये तो, तो है कि माइग्रेटरी हर एक में देखने को मिल रहा है, ठीक है ना, ये चीज़ है। और यहाँ से एक क्वेश्चन बन सकता है कि आपका एम सी क्यूज़ कि बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट में कौन सा वेटलैंड लोकेटेड है, मलगांव। ओके, मान, मानबुक जो वेटलैंड आपका कौन सी है, डिस्ट्रिक्ट पुलवामा में, याद रखना इस चीज़ को, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद मैं नेक्स्ट स्लाइड पे चलता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड मेरी क्या कहती है, नेक्स्ट स्लाइड ये कहती है कि जो अजास वेटलैंड है, अजास जो वेटलैंड है वो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, तो आपने बोला है बांदीपुरा डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। अजास एक विलेज का नाम है, याद रखना। A large stream flows through and the village is called Bide Kol. अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन पूछेगा उसका रिस्पॉन्स कर देना, ठीक है। लार्ज स्ट्रीम फ्लो दा कोई स्ट्रीम्स है जो कि फ्लो करती हैं इस विलेज के रिलेटेड, तो उसको बैड कोल के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, क्वेश्चन आपका सिर्फ इससे jkssb का सिर्फ यही बन सकता है, ठीक है। चैलेंजिंग क्वेश्चन बन जाते हैं इसी को रिलेटेड, जिसने पढ़ा होगा उसी को आएगा, ठीक है। नरकारा वेटलैंड्स, नरकारा जो वेटलैंड है डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर में आपको देखने को मिलेगा। 3.25 किलोमीटर स्क्वायर इसका एरिया है। तो अगर इसकी सोर्स की बात करूं, इसका जो सोर्स रहता है पानी का वो दूध गंगा नूला से रहता है। कहाँ से रहता है? दूध गंगा नूला से इसका सोर्स रहता है, ठीक है। और इसके सराउंडेड में पैडी की कल्टीवेशन है और बिल्लो प्लांटेशन एरियाज यानी कि बिल्लो ट्रीज जो उनकी प्लांटेशन भी इसके एरियाज में हुई है, ठीक है। इस चीज़ को भी आपने याद रखना है। यहाँ तक क्लियर है? ओके। और ये भी एक मार्शी एरिया है, ठीक है। कौन सा एरिया? मार्शी एरिया है, ठीक है। उसके बाद चलिए मैं नेक्स्ट, नेक्स्ट चलता हूँ। यार एक पेन क्यों नहीं चल रहा है ये? और ये याद रखना ये एक बफर जोन में है, बफर जोन में नका कौन सा वेटलैंड है, कौन सा वेटलैंड है जो कि बफर जोन में है, याद रखना ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट, जिस पे मैं इंपॉर्टेंट लिखूंगा उसको आपने देख लेना है, ठीक है। एक पेन से मैं बोर हो चुका हूँ, ठीक है, बफ इसमें है, ठीक है। उसके बाद it's left side Indira Gandhi airport road, और इसके लेफ्ट साइड में इंदिरा गांधी एयरपोर्ट है। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पेन अच्छा नहीं है दूसरा लो, ठीक है। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है, अपना रेडी ठीक है, ठीक है। इंदिरा गांधी नेशनल जो एयरपोर्ट है, नेशनल इंदिरा गांधी एयरपोर्ट रोड है जो कि इस नरकारा वेटलैंड के लेफ्ट साइड में है, ठीक है। वाटर वर्ड्स, ये वाटर होगा, ठीक है। Water birds, mullets, purple moorhens, Indian moorhens और डॉप चिक्स, इन चीज़ों को याद नाम रख लेना क्योंकि कम है एग्जाम में ये पूछे जा सकते हैं, इससे ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा ठीक है अपना, ठीक है।
अब मैं आपको काम की चीज़ बताता हूँ। देखिए Flora And Fauna जो टॉपिक था, Flora And Fauna, ठीक है, फ्लोरा और फना जो टॉपिक था, जब जे उनका सब एडिटर का एग्ज़ाम हुआ उसमें उन्होंने क्या पूछा, ज़्यादा प्रेशर किस पे दिया, किस पे प्रेशर दिया, पार्क्स पे और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पे। अब वो आगे वेटलैंड के ऊपर, ठीक है। अब जो सब इंस्पेक्टर का एग्ज़ाम होगा, अब वो क्या चीज़ें पूछेंगे ये हमें नहीं पता है। यहाँ तक मुझे लगता है कि उस एग्ज़ाम में वो कहीं ना कहीं जो ट्रीज़ हैं, जैसे चिनार का ट्री है, देवदार का ट्री है, इन चीज़ों के बारे में ज़्यादा फोकस करेंगे, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ तो इसके रिलेटेड यही चीज़ें आती हैं गाइस, ये वेटलैंड्स वगैरह हो गए, यही चीज़ें आती हैं अब Flora And Fauna के अंडर, ठीक है। और ये मेरे सारे कैंडिडेट्स पढ़ेंगे जो भी स्टॉक असिस्टेंट के हैं, ठीक है। फिर नहीं बोलना कि सर आपने करवाया नहीं और चीज़ें आई भी है एग्जाम में, ठीक है, ऐसा नहीं। हाँ, ये क्वेश्चन आया था jkssb के एग्जाम में। गराना जो वेटलैंड है ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? ये जम्मू डिस्ट्रिक्ट में, याद रखना। एरिया इसका 0.7 स्क्वायर किलोमीटर ही है और ये आर एस पुरा में है, 1981 में ये बना था, ठीक है। Home of the more than 170 species, 170 से ज़्यादा स्पीशीज़ यहाँ पे है। स्पीशीज़ यहाँ पे वार हेडेड है, गीस है, गडवल्स है, कॉमन टील्स हैं, पर्पल स्वैम्प हेंस हैं, इंडियन मोरहेंस हैं, ब्लैक विंग्ड हैं, स्टील कॉर्मोलेंटिल क्या लिखा है, कॉर्मोरेंटस हैं, एग्रेट्स हैं और ग्रीन शॉन्क्स हैं, ठीक है। माइग्रेटरी बर्ड्स यहाँ पे सेंट्रल एशिया से लाए गए हैं, वो भी थाउजेंड की तादाद में, कितनी, थाउजेंड की तादाद में लाए गए हैं, ठीक है। और गराना जो वेटलैंड है इसको भी कंजर्व किया गया under the J and K wild life protection act 1978। अब ये रामसर साइट में नहीं है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना। और इसको जो है ना अपना थाउजेंड माइग्रेटरी बर्ड जो वेटलैंड है इसको गराना बोलते हैं। क्वेश्चन इस तरह से भी बन सकता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि आपसे पूछा जाएगा कि thousand of migratory bird wetland किसको बोला जाता है, वो गराना को बोला जाता है। अगर आपसे एक इस फॉर्म में भी पूछा जाएगा कि अबोर्ड ऑफ, लिख क्यों नहीं रहा भाई, अबोर्ड ऑफ माइग्रेटरी, माइग्रेटरी लिख क्यों नहीं रहा है ये, migratory abode, abode of migratory bird कौन सा वेटलैंड है, गराना। कौन सा है, गराना जो वेटलैंड है वो migratory abode of migratory bird है, ठीक है। क्वेश्चन मैं डालूंगा ये, ठीक है, इस क्वेश्चन को मैं ज़रूर डालूंगा अपने सीरीज़ में। बुल्लर वेटलैंड, बुल्लर जो वेटलैंड है डिस्ट्रिक्ट बांदीपुरा में है, लार्जेस्ट फ्रेश लेट वाटर लेक है एशिया की, और इस आइलैंड इस पर एक बना हुआ है जिसका नाम है जैनुल लैंक। आपसे ये पूछा जाएगा कि कौन सी लेक पे जैनुल लैंक बना हुआ है, जैनुल लैंक बना हुआ है, आइलैंड है ये, ठीक है। और ये forty four, fourteen thousand forty four में बना था जैन उल अब्दीन के ने, ये आर्टिफिशियल आइलैंड है।
आर्टिफिशियल आइलैंड है और इसको बनाने वाले जो थे जैन अल उद्दीन के टाइम पे बना था 1444 में, ठीक है, याद रखना इसको। और इसको डेजिग्नेटेड आपको पता है कि, ठीक है, और इसको डेजिग्नेटेड, अ, कब किया गया था रामसर साइट में, ट्वेंटी थर्ड मार्च 1990 को। और हो-, उसको होकरसर को कब किया गया, 2005 में, याद रखना। और Wular lake is an important fish habit, और यहाँ पे फिश हैबिट के लिए इंपॉर्टेंट है। बस इसके बारे में आप इतना याद रखो, ज़्यादा याद रखने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। सुरिनसर मानसर वेटलैंड आ गया, डिस्ट्रिक्ट सांबा जम्मू उधमपुर में माना जाता है इसको, ठीक है, याद रखना। आपका सुरिनसर, अ, मानसर, ये जो है मानसर आपका तो वैसे उधमपुर में आता है, लोग बोलते हैं सांबा में आता है, जम्मू में आता है, तो ऐसे एरिया वाइज देखा जाए तो गूगल पे आपको उधमपुर ही दिखाता है, ठीक है। सुरिनसर मानसर लेक का जो डेजिग्नेटेड है रामसर कन्वेंशन में 2005 में इसको रखा गया था नवंबर में, याद रखना। Many type of fishes and tortoise are also found in the lake, बहुत सारी फिशेस और टेरोटाइज, अ, टोरोटाइसिस यहाँ पे फाउंड किए जाते हैं। सम टाइप्स ऑफ स्नेक्स भी आल्सो यहाँ पे मिलते हैं। कुछ अ-, अलग बहुत सारी टाइप्स हैं जो प्रजातियाँ जिनको बोलते हैं वैरायटीज स्पीशीज़ हैं स्नेक्स की, वहाँ पे आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो गाइस मैं थोड़ा रेस्ट कर लेता हूँ, उसके बाद मैं इस वीडियो को कंटिन्यू करता हूँ, ठीक है। मैं थक गया बोल बोल के। <clears throat> चलिए, पारगवल, पारगवल जो वेटलैंड है, याद रखना ये जो मैं अभी वेटलैंड करवाऊंगा, अभी जो आपके इंपॉर्टेंट थे वो सारे हो गए। और ये जो वेटलैंड है ना पारगवल, ये डिस्ट्रिक्ट जम्मू में है, अखनूर में है, ठीक है, याद रखना। और दिस वेटलैंड, मैंने दिस क्यों लिखा सर, ये तो एक ही है, इसके साथ कुछ और भी हैं, इन सभी को एक ही डेट को इसमें स्टैब नोटिफाइड किया गया 1981 में under Jammu and Kashmir wild life protection act 1978 में। एरिया इसका 49.25 स्क्वायर किलोमीटर है और वेटलैंड में रिजर्व रखा गया है चाक मालबर, बटनबाला, टखोचक, चिकन नेक, बोटन सरपुर, एयर चक, करपल। इतना नहीं पूछा जाएगा, बट आपने याद रखना परगवल जो है ये आपका जम्मू में है, इस्टेब्लिश इसको कब किया गया, यानी कि नोटिफाइड कब किया गया इसको, 1981 में। उसके बाद है कुकेरियन वेटलैंड। जो कुकेरियन वेटलैंड है डिस्ट्रिक्ट जम्मू में है, एरिया इसका two point four, twenty four point two three square metre है। न-, अ, नागा वेटलैंड, नागा वेटलैंड जो है डिस्ट्रिक्ट जम्मू में है और एरिया इसका 15.25 स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। और संगरल असाचक, संगराल अक्साक जो डिस्ट्रिक्ट जम्मू में है, एरिया इसका सेवन है। पर ये याद रखने इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, इनको बस याद रख लेना, शायद आपको इनका पूछ लिया जाए कि परगवाल कहाँ पे है, या ऐसे इस तरह से आपसे पूछा जा सकता है। सारे के सारे जम्मू डिस्ट्रिक्ट में हैं और कौन कौन से एरिया इतना आपसे नहीं पूछा जाएगा, कोई आपका गोमनासा वाली साइड है, ठीक है, कुकेरियन में, में भी उस साइड ही है, ठीक है।
बट आप इनके बारे में जितना भी सर्च कर लो, बस आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें यही थी, इसके अलावा आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं दिखने वाली, ठीक है। अब चलिए कुछ और जान लेते हैं। जी हाँ, आज मैंने ये बड़ी बात है कि सर मैंने एम सी क्यूज़ भी रखी है। क्या एम सी क्यूज़ भी रखी है आज आपने अपने रिटर्न में? जी हाँ दोस्तों, मैंने एम सी क्यूज़ भी इसमें कुछ इंक्लूड किए हैं। वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड वेटलैंड डे कब मनाया जाता है? सेकेंड फरवरी को, हर साल सेकेंड फरवरी को। और सर किसको, इस चीज़ को मैं ऐड कर लूँगा, ठीक है, यहीं पे अर्थ का, अर्थ की किडनी किसको बोला जाता है, किडनीज किसको बोला जाता है, तो वो बोलते हैं वेटलैंड को, ठीक है। ये चीज़ भी इंपॉर्टेंट है। अर्थ की अगर आपसे पूछा जाएगा किडनीज किसको बोला जाता है, वो आपके वेटलैंड को बोला जाता है, ठीक है। अब बात आती है, कुछ जनरल बातें भी अभी करनी है। तसो मरोरी, सर ये क्यों लिखी है आपने तसो मरोरी? तसो मरोरी तो अपनी लद्दाख में है। जी हाँ दोस्तों, ये लद्दाख में है, ठीक है, याद रखना। फ्रेश वाटर ब्रैकिश लेक है ये, और रामसर कन्वेंशन में है, याद रखना। नाइनटीन अगस्त टू थाउजेंड टू में ही इसको ऐड किया गया था और इसको माउंटेन लेक भी बोला जाता है। ऐसे अगर मैं बात करूँ ना, और भी थोड़े बहुत wetlands हैं, wetlands हैं J&K में बहुत सारे हैं, होंगे, अभी मुझे नहीं मिले, ठीक है। जो जो मेरे को दिखे मैंने ऐड किए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि क्वेश्चन इन्हीं के रिगार्डिंग बनेगा, ठीक है। टोटल हमें हमारे हुए सिक्सटीन, ठीक है। जब हमारी J&K स्टेट थी तब सिक्सटीन थे। अगर आपसे पूछा जाता कि जब हमारी J&K स्टेट थी तब रामसर साइट में, रामसर जो साइट थी उसमें रामसर साइट में कितने आते थे हमारे J&K से, तो वो आते थे चार। कौन कौन सा? होकरसर, बुल्लर, सुरिनसर, मानसर वाला और ये अपना तसोमरोरी वाला, ठीक है। ये चार जो वेटलैंड थे J&K के, ये आते थे रामसर साइट में, ठीक है। अब आपके यूटी बन चुकी है, तो अब आपके कितने वो वेटलैंड हैं जो कि रामसर साइट में आते हैं, वो आते हैं आपके तीन, होकरसर, बुल्लर और सुरिनसर, मानसर। ये तीन वेटलैंड आपके इसके अंडर आते हैं। होप सो गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, अच्छा लगा हो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। अब चलेंगे हम कुछ एमसीक्यूज डिस्कशन करने वाले हैं यहाँ पे, तो स्किप बिल्कुल भी करना वीडियो को, इस चीज़ को ज़रूर देख लेना, ठीक है। आपके लिए इंपॉर्टेंट है, देखिए आपके लिए इतनी मेहनत की है, तो आप इस जो मैंने साढ़े तीन घंटे मैंने इस पर नोट्स बनाए अपने, फिर आपके लिए वीडियो लाई, क्योंकि आपके इस मैंने इस पर वीडियो इसलिए लाई क्योंकि जे एन यूट्यूब पे कोई भी ऐसा चैनल नहीं है जिस पे आपको ये सारे लेक्चर मिलेंगे, सारे वेटलैंड मिलेंगे, ठीक है।
बस आपने कहीं भी नहीं जाना, आएगा तो यहीं से, नहीं आएगा तो कहीं नहीं से, ठीक है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि फर्स्ट क्वेश्चन ये है कि मैंने अभी बताया क्यून ऑफ वेटलैंड किसको बोला जाता है, क्यून ऑफ वेटलैंड किसको बोला जाता है, queen of wetland is known as, किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्या होकर सर को बोला जाता है, गराना को, अजाज को, सुरिन सर, मानसर को? तो वो बोला जाता है आपका यस होकर सर को, ठीक है। पीडीएफ इसकी चाहिए होगी मुझे बता देना, मैं आपको पीडीएफ इसकी प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। अब आपसे पूछना जा रहा है कि which wetland is known as abode of microgratory migratory birds, किस वेटलैंड को अबोर्ड ऑफ माइग्रेटरी बर्ड्स बोला जाता है। हालांकि ये, ये जो एमसीक्यूज़ है मैंने अपनी सीरीज़ में डाल दिए हैं, आपने देखा होगा शाम को छः बजे जो वीडियो आई उस पर देखे होंगे ये सारे। उसको बोलते हैं गराना, ठीक है। गराना जो है अबोर्ड ऑफ माइग्रेटरी है और ये थाउजेंड ऑफ माइग्रेटरी भी बर्ड्स कहलाती है। उसके बाद जो आता है शालाबुक, शालाबुक जो वेटलैंड है किस डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है जम्मू एंड कश्मीर की? अभी मैंने पढ़ाया, क्या वो बांदीपुरा में? नहीं सर, ये गांदरबल डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ठीक है। उसके बाद आता है शालाबुक एक विलेज है जो कि शहरपथरी नाम की जगह पे लोकेटेड है। अब आपसे पूछा जा रहा है कि how many Ramsar sites in J and K, Ramsar sites कितनी है हमारे J&k यूटी में, ठीक है। क्या वन है, टू है, थ्री है या फोर में? यूटी की बात कर रहे हैं तो सर मैं ऑप्शन सी क्लिक करूँगा। अगर आपसे सिर्फ J&k पूछा जाएगा ना तो मेरे भाई आप चार, चार लिख के आना वहाँ पे, ठीक है, क्योंकि jkssb क्या कर रही है, क्वेश्चन आया था कि how many national park in J&k, सिर्फ J&k पूछा था तो ऑप्शन उनका फाइव ठीक था, पर ऐसे अगर मैं यूटी चल रही है तो फोर होना चाहिए था, उन्होंने फाइव ही रखा था, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भी अभी अब हमारे पास वो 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 क्वेश्चन है जो JKSSB JKSSB junior statistical assistant के एग्जाम में पूछे गए थे। जी हाँ sir, Garana wetland located in which district of Jammu and Kashmir union territory. Garana जो वेटलैंड है ये क्वेश्चन JKSSB junior statistical assistant के एग्जाम में पूछा गया था, क्या वो श्रीनगर में, जम्मू में, बारामूला या फिर बांदीपुरा में? तो ये आपका जम्मू डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है ये भी एग्जाम में आया था कि होकरसर जो वेटलैंड है ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, जम्मू, ये भी JKSSB JSA के एग्जाम में पूछा गया था। तो ये होकरसर जो वाला आपका श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन आया था हाइगम वेटलैंड, जो हाइगम वेटलैंड है लोकेटेड है किस डिस्ट्रिक्ट में, जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी में। तो ये भी JKSSB JSA 2020 में आया था, 2021 में आया था। तो ये जो आपका हाइगम है ये आपका बारामूला डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ठीक है, क्लियर है।
उसके बाद जो है कि इंडिया का largest, India largest and oldest, यहाँ पे आएगा India one largest and oldest basic silk worm seed station in Jammu and Kashmir union territory, seed station in J&K। तो ये क्वेश्चन कुछ गलत कर दिया मैंने, ठीक है, अच्छे से नहीं बना है मेरे से क्वेश्चन, ये गलत कर दिया। तो इसका आंसर है मिरगुंड विलेज में मैंने बताया था, ठीक है। तो ये था आज का हमारा जो मेन लेक्चर जिस पे हमारी बात चल रही थी कि सर ऐसे नहीं ऐसे करेंगे, ऐसे नहीं ऐसे करेंगे, और कैसे करेंगे, ऐसे ही करेंगे जैसे हमने किया है, ठीक है। यही क्वेश्चन पढ़ना। अब ये नहीं बोलना कि सर ने बोला कि और भी अपने वेटलैंड्स हैं तो उनको हम सर्च कर लेते हैं। jkssb इतना सर्च नहीं कर रही है, जो जो उनके आंखों के सामने आ रहे हैं वही उनको सर्च कर रही है, ठीक है। तो आई थिंक ये इनफ है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि ऐसा कंटेंट आपको किसी भी चैनल पे नहीं मिलेगा। मैं आपको बता देता हूँ, जो मैंने आज का ये वीडियो लाया इस वाला, ऐसा अगर आपको वीडियो अगर समझाने का तरीका नहीं समझ आता वो आप, वो मेरी मिस्टेक है या फिर आपकी मिस्टेक है, ठीक है। जहाँ आप समझ आपको, क्योंकि मैं समझाता हूँ एक ईजी टू ईजी लैंग्वेज में, एक ले मैन लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। क्योंकि मैं जितनी भी चीज़ें होती हैं मैं सारी ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। जितनी भी चीज़ें होती हैं मैं ऐड कर लेता हूँ, क्योंकि इसलिए ऐड करता हूँ कि बच्चों को समझ आ जाए ईज़िली, ठीक है। कुछ बच्चे ऐसे कमेंट करते हैं कि फ़ैन हो जाते हैं, कुछ ऐसे कमेंट करते हैं जो कि पढ़ने लायक नहीं होते हैं कमेंट, ठीक है। इस वीडियो को लाने का मोटिव मेरा यही था कि आने वाला jkssb का कोई भी एग्जाम होगा, अगर उसमें ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो ये आप, आप डेफिनेटली कर लोगे, ठीक है। अब जो Flora And Fauna पे हमारी एक सीरीज़ आएगी, सिर्फ Flora And Fauna MCQs होंगे, जिसमें हमारे वाइल्ड लाइफ कार्ड के होंगे, ठीक है, और इसी के रिलेटेड भी यहाँ पे एमसीक्यूज़ उठाए जाएंगे, इसके भी एमसीक्यूज़ वहाँ पे होंगे। Flora And Fauna का एक, अ, एमसीक्यू सीरीज़ होगी, वो काफ़ी 30 से 40 क्वेश्चन में भी बन सकते हैं उसमें, और यहाँ से भी क्वेश्चन उसके लिए जाएंगे। तो आपने ये चीज़ें भी पढ़ के रखनी है और आपको यही चीज़ें मे बी एग्ज़ाम में भी पूछी जा सकती हैं, ठीक है। तो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक, फिर बहुत लंबी वीडियो हो गई है, 33 मिनट्स की वीडियो हो गई है, तो बच्चे बोरिंग हो गए होंगे। और मुझे वो स्टूडेंट कमेंट्स करें जिसको इसका पीडीएफ चाहिए, और मैं पीडीएफ इसको बनाऊंगा क्योंकि मुझे कुछ चीज़ें यहाँ पे सेट भी करनी है, ठीक है। सेट तो ऑलरेडी भी पूरा सेट ही है, तो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप टेंशन ना लें। फ्री ऑफ कॉस्ट होगी, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो जिसने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। और jk practice इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना कि हर एस्पायरेंट्स को लग सके कि ऐसी चीज़ें सिर्फ jk practice पर ही मिलती हैं, ठीक है। और भी चैनल हैं फ्री ऑफ कॉस्ट जो पढ़ा रहे हैं, ठीक है, ज़्यादा नहीं है, थोड़े ही हैं, मुझे पता है, आपको भी पता है, नाम नहीं लेंगे पर पता है, ठीक है। बहुत अच्छा कर रहे हैं वो भी, हम भी उनकी तरह कर रहे हैं, ठीक है। वो हमारी तरह नहीं कर रहे, हम उनकी तरह कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वो बड़े हैं, हम छोटे हैं, ठीक है। सो रखते हैं इस वीडियो को यहीं तक, फिर मिलूंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए bye bye and take care. और कमेंट ज़रूर करना, ठीक है, जो जो बच्चा सिलेक्शन लेना चाहता है वो कमेंट ज़रूर कर। देखिए कमेंट करने का बेनिफिट क्या होता है, देखिए आप ज़्यादा कमेंट करोगे ना तो यूट्यूब को जो होती है मेन, उनको लगता है कि हाँ ये वीडियोस की ज़्यादा चल रही है, बच्चों को अच्छी लग रही है, तो वीडियो ज़्यादा शेयर हो जाती है बच्चों तक, ठीक है, वायरल हो जाती है। इससे तरह ना आप नहीं चाहते कि हमारा भी कंटेंट जो वायरल हो, अगर चाहते हो तो इसको कमेंट में ज़रूर लिखो, ठीक है, कमेंट ज़रूर करें सभी candidates. Okay guys, bye bye, take care.